तो दोस्तों, आप सभी को तो पता ही होगा कि हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने mumbai में दो मेट्रो लाइंस का उद्घाटन किया था, जिसमें से मेट्रो लाइन 2A Dahisar east से शुरू होकर अंधेरी के DN नगर तक जाती है और मेट्रो लाइन 7 Dahisar ईस्ट से ही शुरू होकर अंधेरी ईस्ट तक जाती है, जिससे वेस्टर्न mumbai के ईस्ट और वेस्ट दोनों साइड्स को अच्छी कनेक्टिविटी पहुंचाने का काम यह मेट्रो लाइन्स करती है। और अभी इन्हीं मेट्रो लाइंस की कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए सरकार और एक मेट्रो लाइन शुरू करने जा रही है, जिसे हम मेट्रो लाइन 9 के नाम से जानते हैं। यह मेट्रो लाइन दहिसर ईस्ट से ही शुरू होकर मीरा रोड होते हुए भाईंदर तक जाएगी। सरकार का निर्धार है कि आने वाले एक साल में इस मेट्रो लाइन का फर्स्ट फेज शुरू कर दिया जा सके, जो दहिसर ईस्ट से शुरू होकर Kashigaon तक होने वाला है, जिसके तहत 4 स्टेशन का निर्माण किया जाएगा। इसमें सबसे पहला स्टेशन दहिसर ईस्ट होगा, दूसरा पांडुरंगवाड़ी, तीसरा मीरा गांव और चौथा Kashigaon होने वाला है। यह मेट्रो लाइन कंस्ट्रक्शन से मीरा रोड और दहिसर के बहुत सारे एरिया को मेट्रो कनेक्टिविटी मिल पाएगी, जिन्हें आज तक मेजर कनेक्टिविटी से दूर रहना पड़ा। अगर हम इस मेट्रो लाइन के प्रोजेक्ट की बात करें तो यह बनाने के लिए सरकार को लगभग 6,607 करोड़ रुपए का खर्च आने वाला है। पूरे प्रोजेक्ट के कंस्ट्रक्शन की बात करें तो यह दिसंबर 2025 तक पूरा कर लिया जाएगा। सरकार ने अभी इस प्रोजेक्ट के कंस्ट्रक्शन में भी बहुत तेजी लाई है। अगर अब तक के सिविल वर्क की बात की जाए तो लगभग 51% स्टेशन का काम पूरा हो चुका है और ओवरऑल 55% काम MMRDA ने पूरा कर लिया है। जैसा कि मैंने बताया, यह मेट्रो लाइन कनेक्टिविटी के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। जैसे कि यह अपने स्टार्टिंग पॉइंट में मेट्रो लाइन 2A और 7 को कनेक्ट होगी और अपने रास्ते में इसे मेट्रो लाइन 10 जो थाने के गायमुख से शुरू होकर काशीमीरा के शिवाजी चौक तक आने वाली है, उससे कनेक्ट कर दी जाएगी। उसके अलावा आगे यह मेट्रो लाइन फेज 2 के तहत भाईंदर के सुभाष चंद्र चौक स्टेडियम तक ले जाई जाएगी। तो दोस्तों, आप इस मेट्रो लाइन के बारे में क्या सोचते हो और क्या यह Mira Bhayandar में रहने वाले लोगों की ट्रैवलिंग के समस्या का समाधान ला पाएगी या नहीं, इस बारे में हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।